तो दोस्तो गूड मॉनिंग दोस्तो आज इस वीडियो में बात करूँगा मैं एक बहुत सी इंपोर्टन्ट प्रोड़क्ट के बारे में जिसका नाम है पेट साफ तो दोस्तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं रिक्वस्ट करता हूँ मेरे इस चैनल मैं स्टर्ट क्लास को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को शेर और लाइक कीजिए दोस्तो हम काफी सारे वीडियोज बनाते हैं मैटसिंस के उपर उसके advantages, उसके disadvantages, उसके side effects, उसके complications, precautions और काफी सारे informations आपको दे रहे हैं और काफी सारे वीडियोज हम बना रहे हैं वो भी दो languages में, Hindi और English में तो यहाँ पर देख सकते हो, पेट साफ लिखा हुआ है, यानि आपको पता चला होगा, कि इसका काम क्या है, यानि पेट साफ हो जाता है, और बहुत अच्छा हो जाता है, पेट सफा, तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो, इसको natural laxative granules बना गया है, और चलिए, पहले मैं आपको बताऊँगा, कि कंपनी के बारे में किसने बनाया, तो इसको बनाया गया है, दिवीसा कंपनी ने, दिवीसा कंपनी एक आयरवेदिक मेरिसिंस बनाती है, अच्छी कंपनी है, काफी अच्छे रिजर्ट्स है, इसके काफी प्रोडट्स बनाती है, इसके काफी प्रोडट्स काफी फेमेस हैं, डॉक्टर और्थो, जो जोड़ों का दर्द के लिए इस्तमाल किया जाता है, उसके काफी अच्छे रिजर्ट्स है दोस्तों, यह लाग्जट्य है पेट सफा, तो यहाँ पर इसके जो कंटेंट्स लिखा गया है, यहाँ पर देख सकते हो, मैं जूम करके आपको दिखाऊंगा, यहाँ पर इच हंडेड ग्राम्स, यानि सौ ग्राम्स हर्बल जो हता है, उसके अंदर क्या क्या है, मैं आपको सिर्फ नाम पढ़के सुनाऊंगा, सेंदा, काला नमक, अजवैन, हरितकी, निसोट, और स्वारजी, सारा, सेंदा नमक, साउफ, कैस्टर ओईल, और प्रिजरवेटिव भी ऐड़ किया गया है, दोस्तों, यह आपको लेना कैसा होता है, यह या तो एक आदा चमच, यह चमच, जो टी, जो चमच, चाय का चमच होता है, उससे चमच से, आपको एक गलास पानी में आपको मिक्स करनी होती है, मिक्स करके आपको पीना होता है, दोस्तों, यह पेट सफा है, याद रखिए, इससे आपका पेट साफ होगा, काफी जाती है आपको 118 रुपीज में अब फिलाल के टाइम पर तो दोस्तों इसका आप यहां पर देख सकते हो इस सीरिल्ड पैक होता है दो आपको चकर नहीं होती है लेने से पहले क्योंकि कहीं केमिस्ट ना यूज किये तो यहां पर देख सकते हो बहुत अच्छे रिजल्स है और काफी अच्छी आकर्शक बॉटल है बड़ी बॉटल है दोस्तों अगर नहीं हुआ तो आप रिपीट करते रहो हर रात को या दिन में कभी दो बार भी ले सकते हो अगर ज्यादा कांस्टिपेशन है यानि कब्स का प्रॉलम है तो लेकिन जब भी होता है तो स्टॉप क स्टॉप किजिए क्योंकि आप लूज मोशन से क्या होता है इलेक्ट्रलाइट इम्बैनस होता है जिससे नमक स्पोटेशियम सोडियम कमी होने के जिससे सुस्तिपन और डिहाइड्रेशन भी होता है तो वह अवाइड करने के लिए आपको करना होता है कि बहतर है कि आप द तो काफी अच्छे रिजर्स मुझे यकीन है कि आपको पसंद आएगी आपको बताईए अगर आपने कुछ साइड इफेक्ट्स देखा हो तो कमेंट के तुरू बताईए कि कैसी है और बस यह पानी के साथ पीनी होती है ग्रैनूल्स होते हैं और काफी अच्छे रिजर्स है दोस्तों ओके तो चलिए दोस्तों थैंक यू सो मच प्ली सब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए और लाइक कीजिए दोस्तों